मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने के बाद सोनू इन दिनों चर्चा का विषय बना हुआ है। लगातार नेताओं के उनसे मिलने का दौर भी जारी है। इसी कड़ी में लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान नीमाकौल गांव पहुंचे। यहां उन्होंने सोनू से मुलाकात कर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की शिक्षा व्यवस्था पर सवाल करते हुए कहा कि नीमाकौल गांव की शिक्षा व्यवस्था पूरे बिहार के शिक्षा व्यवस्था की पोल खोल रही है। उन्होंने कहा कि सोनू ने जिस आवाज को उठाने का काम किया है, सही मायने में उस आवाज को सम्मान तब मिलेगा जो बिहार के बाकी बच्चों की शिक्षा व्यवस्था भी बेहतर हो जाएगी।
पर सोनू कहीं ना कहीं प्रतीक बना है भैया उन लाखों हजारों बिहार के बच्चों का जिनका भविष्य आज की तारीख में अंधकार में है। सोनू प्रतीक है उस आवाज का जो कहीं ना कहीं शोर में, जातीयता में, धर्म के आधार पर दबा दी जाती है, जिस आवाज को उठने नहीं दिया जाता, जिसके परिणाम स्वरूप आज भी बिहार के गांव में चले जाइए, शिक्षा व्यवस्था बदहाल है, बच्चों का भविष्य पूरी तरीके से अंधकार में है। तो सिर्फ एक सोनू की मदद करने से नहीं होगा, और कहीं ना कहीं सोनू ने भी जिस आवाज़ को उठाया है, सही मायनों में उस आवाज़ को सम्मान तभी मिलेगा जब बिहार के और बिहारियों की बाकी बच्चों की व्यवस्था बेहतर होगी, उनको बेहतर पढ़ने के अवसर मिलेंगे, एक समान अवसर मिलेंगे। भले कोई अमीर का बच्चा हो, गरीब का बच्चा हो, सबको एक समान जब तक अवसर नहीं मिलेंगे शिक्षा के, तब तक।